फ्रेंड्स, क्रेडिट कार्ड से कैश निकालने के लिए, कैश विड्रॉ करने के लिए काफ़ी हाई चार्जेस पे करने पड़ते हैं। बट एक तरीका है, कभी इमरजेंसी में आपको कैश की ज़रूरत है तो आप क्रेडिट कार्ड से आपके बैंक अकाउंट में Money transfer कर सकते हो। उसके लिए पेटीएम या पेज़ैप ऐसे एप्लीकेशन आप यूज़ कर सकते हैं। बट उसके लिए मिनिमम चार्जेस आपको बेयर करने पड़ेंगे, बट क्रेडिट कार्ड से कैश विड्रॉल करने से काफ़ी कम रहेंगे। ऐसे काफ़ी और भी तरीके हैं जिससे आप फ्री में क्रेडिट कार्ड से बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हो। फ़िलहाल वो सब सर्विसेज कॉम्प्लिकेटेड है और मैं उस पर भी स्टडी कर रहा हूँ। जब भी, भी मुझे कोई एक अच्छा रास्ता मिलेगा क्रेडिट कार्ड से बैंक अकाउंट में फ्री में Money transfer करने का, उस पर मैं ज़रूर वीडियो बनाऊंगा। या हम पेटीएम यूज़ करने वाले हैं क्रेडिट कार्ड से बैंक अकाउंट में Money transfer करने के लिए। पेटीएम का वेबसाइट यूज़ कर सकते हो या मोबाइल एप्लीकेशन यूज़ कर सकते हो, दोनों तरीके से आप कर सकते हो। पहले आपको पेटीएम में, पेटीएम के वॉलेट में क्रेडिट कार्ड से मनी ऐड करने हैं। मेरे केस में मैंने ऑलरेडी यहाँ कुछ वन फोर्टी फाइव रुपीज़ मेरा बैलेंस है, तो मैं डेमो के लिए हंड्रेड रुपीज़ यहाँ से मेरे बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करूँगा। और वेबसाइट में और भी एक ऑप्शन है, यहाँ पे आपको यहाँ ट्रांजैक्शन हिस्ट्री दिखेगी और यहाँ रिटर्न टू बैंक करके ऑप्शन है। बट ये ऑप्शन क्या है, अभी यहाँ मैंने क्रेडिट कार्ड से वॉलेट में पैसे ऐड किए हंड्रेड रुपीज़, जो भी इतना ट्रांजैक्शन है वो क्रेडिट कार्ड से हुआ है। बट अगर यहाँ आप रिटर्न टू बैंक करोगे तो जहाँ जो सोर्स से आपने वॉलेट में पैसे ऐड किए उसी सोर्स में वापस ये रिटर्न होगा। यानी कि अगर आप रिटर्न टू बैंक करोगे तो वापस ये क्रेडिट कार्ड में ही क्रेडिट होगा, ये आपके बैंक अकाउंट में नहीं आएगा। तो उसके लिए दूसरा ऑप्शन है वॉलेट में मनी ऐड करने के लिए आप यहाँ से जा सकते हो ऐड मनी टू वॉलेट, और मोबाइल ऐप में पासबुक पे क्लिक करना है, पेटीएम वॉलेट में क्लिक करना है और यहाँ add money to wallet option है। और मैं आपको डेमो मोबाइल ऐप से ही दूंगा क्योंकि मोस्टली लोग मोबाइल ऐप ही यूज़ करते हैं। तो यहाँ वॉलेट से बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करने के लिए यहाँ एक ऑप्शन है send money from wallet to bank पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको कितना अमाउंट ट्रांसफ़र करना है वो अमाउंट यहाँ डालना है। आपको फाइव परसेंट ट्रांजैक्शन चार्जेस देने हैं, यानी कि सौ रुपये पे पाँच रुपये पाँच रुपये आपको पे करना है। बट ये कैश क्रेडिट कार्ड से कैश विड्रॉल करने से काफ़ी कम अमाउंट है। और अमाउंट डालने के बाद यह आपको प्रोसेस करना है। अगर आपका अकाउंट पहले से यहाँ ऐड नहीं है तो आपको यहाँ ऐड अकाउंट पे क्लिक करना है और अकाउंट ऐड करना है। अगर ऐड है तो आपको इस पे क्लिक करना है। अकाउंट ऐड करने के लिए आपको अकाउंट ऐड करने के लिए आपको बैंक अकाउंट नंबर लगेगा, आईएफएससी कोड लगेगा और अकाउंट होल्डर नेम लगेगा। उसके बाद प्रोसीड करना। सो नेक्स्ट पेज में आपने जो अमाउंट डाला है ये डिटेल्स आएगा, पूरा टोटल पेएबल अमाउंट वेरीफाई करना है और फिर कंफर्म पे क्लिक करना है। और इस तरह से money send to bank successfully और ये मैसेज भी आ गया मुझे वॉलेट से मेरे बैंक अकाउंट में Money transfer हुआ करके। तो इस तरह से क्रेडिट कार्ड से आप मनी आपके पेटीएम वॉलेट में ट्रांसफ़र करना है और पेटीएम वॉलेट से बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करना है। फ्रेंड्स, मैं जल्द ही आ, कैसे फ्री में हम ट्रांसफ़र कर सकते हैं क्रेडिट कार्ड का money into my bank account, जल्द ही वीडियो बनाऊंगा। Thanks for watching watching this video. अगर मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करो, लाइक करो। Thanks for watching.